जो प्रधान मंत्री ने किया है ये दुनिया का सबसे बड़ा इंप्रॉम्ट्टू फाइनेंशल एक्सपेरिमेंट है प्रधान मंत्री जी ने इसके बारे में किसी से पूछा नहीं कहा जा रहा है कि फाइनेंस मिनिस्टर को नहीं मालुम था चीफ एकनोमिक अड्वाइजर को नहीं मालुम था ये डिसिजन फाइनेंस मिनिस्टर का नहीं है ये प्रधान मंत्री का डिसिजन है और इस डिसिजन के कारण करोणों लोगों को जबर्दस्ट लुक्सान हुआ है प्रधान मंत्री पॉप कॉंसर्ट में जाकर भाषन दे सकते हैं नाच गाना हो रहा है वहां भाषन दे सकते हैं ऑपोजिशन के 200 MPs यहां खड़े हैं 200 MPs कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हमारे प्रधान मंत्री आकर लोकसभा में देश को बताएं उन्होंने ये डिसिजन क्यों लिया राजसभा को बताएं उन्होंने ये डिसिजन क्यों लिया प्रधान मंत्री नहीं आना चाहते हैं बहुत बड़ा सवाल है प्रधान मंत्री अ अंदर ना जाओ मीच जो पारल्लमन।क यह उनको आना चाहिए चो डिबेट होगी पूरी देबेट में उनको बैठना चाहिए जो हम कह रहे हैं जो बाकी नेता ऑपेजिशन हैं उसको सुनना पड़ेगा और उनको वहां बैठना पड़ेगा पहली डिमाइड यह है धूसरी मंत्री उनके प्रेजिडंट उन्होंने अपने लोगों को इसके बारे में पहले बताया है तो उस पे जेपीसी होनी चाहिए